इस साल होली का पर्व 25 मार्च को मनाया जाएगा और इससे आठ दिन पहले यानी 17 मार्च से होला अष्टक की शुरुआत हो गई है। इस अवधि के दौरान कोई भी शुभ कार्य जैसे विवाह, लग्न, मुंडन, नया व्यापार और नया कार्य नहीं किया जाता। माना जाता है कि इन कार्यों को करने से शुभ फल की प्राप्ति नहीं होती। शास्त्रों में होला अष्टक में किए जाने वाले उपाय के बारे में बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि इन उपायों को करने से इंसान को जीवन की कई तरह की परेशानियों से मुक्ति मिलती है। आइए जानते हैं होला अष्टक के दौरान किए जाने वाले उपायों के बारे में। यदि आप जीवन में आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं तो होला अष्टक में अक्षत, पीली सरसों और कनेर के फूल की गांठ से हवन करें। ऐसा माना जाता है कि इन चीजों के द्वारा हवन करने से आर्थिक स्थिति में सुधार होता है, धन की प्राप्ति होती है। करियर में सफलता हासिल करने के लिए होला अष्टक में तिल, शक्कर और जौ से हवन करें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से उन्नति के मार्ग खुलते हैं और मनचाहा करियर भी मिलता है। इसके अलावा श्री हरि भगवान नरसिंह और हनुमान जी की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें। इस दौरान महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। माना जाता है कि ऐसा करने से ग्रहों के हानिकारक प्रभाव कम होते हैं। संपूर्ण महामृत्युंजय मंत्र पंचांग के अनुसार होलाष्टक की शुरुआत हर साल होली से पहले यानी कि फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन से होने लग जाती है। होली से आठ दिन पहले होलाष्टक का प्रारंभ होता है। इस साल सत्रह मार्च से होलाष्टक की शुरुआत हो चुकी है और इसका समापन चौबीस मार्च को होगा और पच्चीस मार्च को देश भर में होली मनाई जाएगी।